नमस्कार दोस्तो आप सबीने मचलियों को जरूर देखा होगा काभी सारे लोग मचलियों को खाना पसंद करते हैं तो काभी सारे लोग मचलियों को पालना पसंद करते हैं तो काभी सारे लोग ऐसे होते हैं जिनने मचलियों के बारे में जानना अच्छा लगता है तो दोस्तो आज हम अपने इस वीडियो के अंदर मचली के बारे में कुछ खास एसी बाते बताने वाले हैं जो कि सायदी आप लोगों को नहीं पता होगी और दोस्तो ये इस वीडियो का पहला पार्ट है और अगर आपको इस तरह की वीडियो आगे भी देखनी है तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी जरू कर ले और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइफ भी जरू कर देना तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं नमबर एक, एक समुद्री फ्रिलीड सार्ख का गरवकाल 3-5 साल तक होता है नमबर दो, कुछ सार्ख अपने जीवनकाल के दोरान अपने 30,000 दात खो देती है नमबर तीन, दोस्तों एक गोल्ड फिस सिर्फ 3 सेकिंड तक ही कुछ याद रख सकती है नमबर चार, विस्व में मचलियों की कम से कम 8,500 पर जाते है पाई जाती है जिने अलग-अलग अस्थानों पर 2,18,000 बिन बिन नामों से जाना जाता है और कम से कम 11,73 पर जाते हैं विलुप्तोंने की कगार पर है नमबर पाँच, उच ग्रहतों के करण मर्द सागर में तैराकों का डूमना असंभव है इसी करण इसमें कोई भी मचली जीवित नहीं रह सकती नमबर छे, सर्क इस धर्ती पर 40 करोड साल से रह रही है नमबर साथ, डॉल्फिन मचली पानी के नीचे भी 24 किलोमेटर दूरी तक सुन सकती है नमबर आठ, जैली फीर धर्ती पर 45 क्रोड सालों से रह रही है नमबर नो, सर्क सोते और आराम करते समय भी गति कर सकती है नमबर तर्स, एक बलुवेल बिना खाय छे महीने तक रह सकती है नमबर ग्यारा, ब्राजिल, कमबोडिया, वेनेजुएला और पैरो में पाय जाने वाली इलेक्ट्रिक इल्फ चार सो से सेड़े 600 वोट तक करन टैदा कर सकती है नमबर बारा, जैतर मच्यों के पुरे सरीर पर समात तंत्रिका होती है, जो उन्हें सुवाद का अनुबाव कराती है नमबर तेरा, फंग टूत मच्ली केवल कुछ इंच लंबी होती है, जबकि इसके दातों का आकार मनुष्य के दातों के आकार के जितना होता है नमबर चोदा, मुडिस्की पर एक मच्ली है, जो की अपना अधिक्तम समय पानी से बाहर रहती है, और यह अपने पंको पर चल सकती है यह पानी से निकलने से पहले अपने गलपडों में थोड़ी सी मातर में पानी ले जा सकती है यह अपनी गिली तवचा के चिदर दौारा भी सांस ले सकती है नमबर पंदरा, एक फेबड़ा मच्ली पानी से कुछ साल बाहर रह सकती है दोस्तो एक फेबड़ा मच्ली के फेबड़े और कलपड़े दोनों होते हैं और ये इस मचली का नाम है एक फेबडा मचली नमबर 16, बिल्ली मचली 37,000 परकार के स्वाद ले सकती है जबकि मनुस्य केवल 7,000 परकार के स्वादी ले सकता है नमबर 17, समुद्री गोडा मचली इकलोती मचली है जो की बिल्कुल सीधे तैरती है 18. महान सपेज सार्ग जैसी मचलिया अपने सरीर का तापमान बढ़ा सकती है यह उन्हें ठंडे पानी में सिकार करने में सायधा करता है 19. अब तक की सबसे बुजुर मचली ओस्टेलियन फेबडा मचली है 20. मचली एक दूसे तक संदेश भेजने के लिए कमगुण वत्ता वाली तरंगों का प्योग करती है और दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लेगी हमें कमेंट करकर जरू बताएं